रूस के राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन ने बुधवार को देश के सामरिक परमाणु बल का अभ्यास देखा, जिसमें बैलिस्टिक और क्रूज मिसाइलों के प्रक्षेपण भी शामिल थे। रूस के रक्षा मंत्री सेर्गेई शोइगु ने पुतिन को बताया कि रूस का परमाणु हमला होने की स्थिति में दुश्मनों पर बड़े पैमाने पर परमाणु हमला करने का अभ्यास किया गया। इस युद्धाभ्यास में रूसी न्यूक्लियर फोर्सेस की तीनों यूनिट्स ने हिस्सा लिया। इसमें जल, थल और नभ से परमाणु हमला करने का भी अभ्यास किया गया। रूस के पास दुनिया में सबसे ज़्यादा एक्टिव परमाणु बम है। यह युद्धाभ्यास यूक्रेन में रूसी कार्रवाई को लेकर पश्चिमी देशों के साथ भीषण तनाव के बीच हुआ है। क्रेमलिन ने एक बयान में कहा कि अभ्यास के लिए तय सभी लक्ष्य प्राप्त कर लिए गए हैं और दागी गई सभी मिसाइलें निशाने पर लगीं। वहीं अमेरिका का कहना है कि रूस ने इस अभ्यास के संबंध में उसे पहले से सूचित कर दिया था। ऐसी जानकारी दोनों देशों के बीच किसी गलतफहमी को रोकने के लिए दी जाती है। अमेरिका और रूस दोनों के पास बैलिस्टिक मिसाइल ट्रैकर सैटेलाइट्स हैं, जो धरती के किसी भी हिस्से में लॉन्च की गई मिसाइल को ट्रैक कर सकते हैं। अगर रूस बिना जानकारी दिए परमाणु मिसाइल के साथ अभ्यास करता तो इससे हमले की गलतफहमी पैदा हो सकती थी। ऐसे में अमेरिका भी जवाबी कार्रवाई करता, जो दुनिया के लिए विनाशकारी परिणाम लेकर आते। पश्चिमी देशों की आशंका है कि रूस कभी भी यूक्रेन पर कम क्षमता का परमाणु हमला कर सकता है। रूस के पास कई ऐसे स्टैंड ऑफ वेपन मौजूद हैं जो लंबी दूरी तक तय परमाणु हमला कर सकते हैं। पुतिन के पहले ही ऐलान कर चुके हैं कि वो अपने देश की रक्षा के लिए परमाणु हथियारों का इस्तेमाल से भी नहीं हिचकेंगे। ऐसे में यूरोपीय देशों को अपनी सुरक्षा के लिए भी चिंता सता रही है। रूस द्वारा किए गए इन अभ्यासों से आपको क्या लगता है कि किस तरह का वो परमाणु हथियारों से अपना हमला करेगा? आप क्या कहना चाहते हैं comment बॉक्स में अपनी राय ज़रूर बताएं।
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।